हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं Aashish Kushwah आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने Embibe प्लेटफॉर्म पर। कैसी चल रही है आप सबकी तैयारी, जल्दी से कमेंट करके बताइए। गुड इवनिंग, जय हिंद। धनंजय कुमार जी गुड इवनिंग। तो आप लोग जानते हैं कि हम लोग Biological Kingdom पढ़ रहे थे। Biological Kingdom में हमने किंगडम मोनेरा पढ़ लिया था, प्रोटिस्टा पढ़ लिया था, किंगडम फंगी पढ़ लिया था और हम लोगों ने साथ के साथ प्लांट किंगडम भी फिनिश कर दिया था। देखिए आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो Animal Kingdom हम पढ़ने वाले हैं। Animal Kingdom में मैं आप लोगों को बता दूं, ये थोड़ा सा बड़ा पोर्शन है, मुझे दो क्लास चाहिए होंगी, यानी आज की क्लास और कल की क्लास, ठीक है। जैसे ग्यारह फाइलम है, इलेवन फाइलम्स हैं, तो कुछ फाइलम्स हम आज कवर करेंगे, बाकी के बचे हुए फाइलम हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। और जैसे मैमल क्लास है, है ना, रेप्टाइल क्लास है, ये हम कल के सेशन में कवर करेंगे, ठीक है। इतना समझ में आ रहा है? शिवा मिश्रा गुड इवनिंग। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे <coughs> माफ कीजिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अगर आपने हमारी Embibe एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं की है तो जल्दी से Embibe एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको मिलेंगे अनलिमिटेड मॉक टेस्ट और अनलिमिटेड कॉन्सेप्ट से रिलेटेड वीडियोस। इसके अलावा अगर आप लोगों को आज के सेशन की पीडीएफ चाहिए या फिर आप क्विजेस देना चाहते हैं या फिर आप एग्जाम से रिलेटेड नोटिफिकेशंस लेना चाहते हैं, अपडेट रहना चाहते हैं, तो ये राइट टाइम है कि आप हमारे Embibe achieve defence exam Telegram channel को ज्वाइन कर लें। कमेंट बॉक्स में इसका लिंक भी आप लोगों को मिल जाएगा। जो भी बच्चे हमारे साथ जुड़े हैं, विनय, मनु वर्मा, सभी को गुड इवनिंग। इसके अलावा हम लोग आप लोगों के लिए डिफेंस में क्लासेस लाते हैं जो कि सुबह आठ बजे से स्टार्ट हो जाती हैं अमित सर के द्वारा, और देन ये जो है रोहित ठाकुर सर जो है इसको लेते हैं लास्ट तक। तो ये हमारी क्लास का शेड्यूल है, आप देख सकते हैं पर डे हमारी क्लास जो है इसी शेड्यूल के अकॉर्डिंग चलती हैं, ठीक है। विनोद जी गुड इवनिंग। तो Animal Kingdom में आज जो हम फाइलम पढ़ने वाले हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट फाइलम हम पढ़ेंगे, और नेक्स्ट क्लास में जो फाइनल जो भी फाइलम हमारे बच जाएंगे उनको हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। अशोक जी गुड इवनिंग। तो आज हम पोरीफेरा पढ़ेंगे, सिलेंट्रेटा पढ़ेंगे, है ना, ये आप देख रहे हैं। तो इस तरीके के फाइलम हम आज यहाँ पर पढ़ने वाले हैं जो कि Animal Kingdom में होते हैं। टोटल इलेवन फाइलम होते हैं जिसमें हम इंपॉर्टेंट टेन फाइलम पढ़ेंगे और इंपॉर्टेंट वर्टेब्रा की जो है क्लासेस जो होती हैं, जैसे मैमल क्लास हो गई, रेप्टाइल क्लास हो गई, तो ये भी हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं आज का session बिना डिले किए हुए, क्योंकि आप लोग जानते हो कि हर एक session को जब भी मैं लेता हूँ तो मैं आप लोगों को तीन क्वेश्चन देता हूँ, ठीक है। ये तीन क्वेश्चन से मुझे थोड़ा सा आइडिया लग जाता है कि जो हमारे साथ बच्चे जुड़े हैं या फिर इस वीडियो को जो बच्चे बाद में देख रहे हैं, उन बच्चों को आज के इस चैप्टर से रिलेटेड कितनी बेसिक नॉलेज है। तो क्वेश्चन है यहाँ पर देख सकते हैं, the only groups of animal which are diploblastic in nature, ठीक है। तो यहां पर पहला ऑप्शन है प्लेटीहेलमिन्थीस, दूसरा है यहां पर सिलेंट्रेटा, फिर है पॉरीफेरा और लास्ट है यहां पर नन ऑफ द अबव। बताइए क्या आंसर होगा, जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा इसका। देखो डिप्लोब्लास्टिक मैं आप लोगों को समझा देता हूं क्या होता है डिप्लोब्लास्टिक या फिर ट्रिप्लोब्लास्टिक। देखिए क्या होता है, animal in which the cell are arranged, मतलब एनिमल्स यानी कोई भी जीव वगैरह है जिनके सेल इस तरीके से अरेंज हो, यानी animal in which the cell are arranged in two embryonic layers, यानी अगर दो लेयर हैं, जैसे अगर मैं बोलूं एक्टोडर्म या फिर एंडोडर्म, तो दो लेयर है एम्ब्रियोनिक, तो वो क्या हो जाएगा हमारा डिप्लोब्लास्टिक हो जाएगा। तीन लेयर होंगी तो ये क्या हो जाएगा, ट्रिप्लोब्लास्टिक हो जाएगा, ठीक है, जिसमें एक लेयर हो गई एक्टोडर्म, फिर हो जाएगी मीसोडर्म और फिर लास्ट में हो जाएगी एंडोडर्म। तो इसका आंसर क्या लगा रहे हैं बच्चे, ओ एक मिनट एक मिनट, ये सम, तो इसका आंसर आप लोगों का हो जाएगा क्या, सिलेंट्रेटा। बी आंसर, विनोद विनय बिल्कुल सही बोल रहे हो, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अच्छा माफ कीजिएगा, ये सॉल्यूशन है, ये सॉल्यूशन मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर मेंशन किया है और मैंने ये आप लोगों को बता दिया था कि जो लेयर होती है सेल की वो दो लेयर होती है, एम्ब्रियोनिक लेयर, ठीक है। तो ये मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बोलकर एक्सप्लेन कर दिया था, आप नोट्स बनाना चाहते हैं तो इस एक्सप्लेनेशन से आप नोट्स बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, animal of which phylum have joint legs, यानी इनके पैर जो होंगे वो जुड़े होंगे। चलिए एक हिंट देता हूं, हिंट ये है कि ये इंसेक्ट की कैटेगरी में आते हैं। तो पहला क्या है इसमें, पहला ऑप्शन है आप देख सकते हैं मलास्का, दूसरा क्या है निमेटोडा, और फिर तीसरा है ऑर्थ्रोपोडा, और लास्ट में है आप लोगों का इकाइनोडर्मेटा। बताइए क्या आंसर होगा, ऐसे एनिमल जिनके पैर जो हो ज्वाइंट लेग्स हो, तो क्या आंसर होगा।
जल्दी से जवाब दीजिए। तो कई बच्चे यहाँ पे आर्थ्रोपोडा बोल रहे हैं, बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप लोग, जॉइंट लेग्स में। तो इसको हम सबमिट करते हैं और हम इसे डिटेल में पढ़ेंगे भी, डोंट वरी, हम इन सभी फाइलम्स को डिटेल में पढ़ेंगे। तो फिलहाल आप यहाँ पर देख सकते हैं arthropods are invertebrate animal, they have exoskeleton. क्या होता है एक्सोस्केलेटन? जैसे हम ह्यूमंस हैं, हमारा स्केलेटन अंदर है, हम एंडोस्केलेटन है। लेकिन जैसे अगर हम कॉकरोच की बात करें तो आपने कॉकरोच का देखा होगा कि एक तरीके से जैसे हम छोटे थे तो हम उन्हें कॉकरोच की मूछें बोलते थे, तो मूछें नहीं होती हैं। कॉकरोच के आपके जो स्ट्रेट निकले होते हैं उनको एक्सोस्केलेटन बोला जाता है। देयर बॉडी इज सेगमेंटेड, यानी बटी हुई होगी, सर अलग दिखेगा, है ना, हैज पेयर्ड जॉइंट। तो यहां पर आप देख सकते हैं। तीसरा क्वेश्चन है यहां पर, एनिमल्स विच आर मरीन, यानी एनिमल्स जो कि समुद्र से रिलेटेड हैं, बायलेट्रिकल सिमेट्रिकल, है ना, animals which are marine bilaterally symmetrical comma have a coelom and a notochord but never form a vertebral column are placed under which one of the following groups. तो पहला ऑप्शन है कॉर्डेटा, दूसरा ऑप्शन है वर्टेब्रेटा, तीसरा ऑप्शन है प्रोटोकॉर्डेटा और लास्ट है मैमिलिया। बताइए क्या आंसर होगा इसका? देखिए बायलेटरल सिमेट्री मैं आप लोगों को बता देता हूं, सिंपल है बायलेटरल सिमेट्री। अगर मान लीजिए मैं इस तरीके से खड़ा हूं और यहां पर एक एक्सिस बांटा जाए तो आप देख सकते हैं लेफ्ट में और राइट में बिल्कुल इक्वल फिगर बनेगी अगर बीच में से देखा जाए तो, इसको बायलेटरल सिमेट्री बोला जाता है, ठीक है। अच्छा, अगर नोटोकॉर्ड की बात करूं तो नोटोकॉर्ड जो होती है एक रॉड लाइक शेप होती है डोर्सल्स पर, यानी हम बोल सकते हैं notochord is a cartilaginous rod supporting, है ना, सपोर्टिंग के लिए होती है डोर्सल्स पर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा कॉर्डेटा, ठीक है। तो जितने भी बच्चे ए आंसर दे रहे हैं वो बिल्कुल सही है। तो देखिए जो मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन किया था वो आप यहां पर देख सकते हैं सारी एक्सप्लेनेशन। अब चलिए हम लोग यहां पर एक ग्राफ देखते हैं। देखिए एक ग्राफ आ रहा है यहां पर, देखिए यहां पर मैंने किंगडम मेंशन किया है। थोड़ा सा फॉन्ट आपको छोटा दिख रहा होगा, लेकिन आप लोग परेशान मत होइए क्योंकि इसी पूरे डेटा को मैं डिटेल में भी पढ़ाने वाला हूं, तो आप मुझे सुनिएगा। तो किंगडम में Animal Kingdom की बात हो रही है, तो जो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है वो क्या होगी? सेल्यूलर लेवल पर हमारे, सेल्यूलर लेवल पर हमारे कौन से फाइलम आएंगे? पोरीफेरा आएगा, और ऐसे फाइलम जिनमें टिश्यू ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम होंगे उसमें कौन कौन आएंगे? सिलेंट्रेटा आएगा, है ना, उसके बाद कौन आएगा? टेनोफोरा आएगा, है ना, इसको देख सकते हैं। अच्छा, ये रेडियल सिमेट्री है। रेडियल सिमेट्री मैं आप लोगों को समझा देता हूं क्या होती है। रेडियल सिमेट्री को ऐसे समझिए, मान लीजिए मैं एक स्टार फिश बनाता हूं, आप इसको देखिएगा। मैं क्या करता हूं, एक स्टार फिश यहां पर ड्रॉ करता हूं, आप देखिएगा इसको।
इस तरीके से, है ना, एक स्टार फिश यहां पर मैं ड्रॉ कर देता हूं इस तरीके से, मैंने एक स्टार फिश ड्रॉ की है। अब अगर मैं यहां पर बात करूं रेडियल सिमेट्री की, तो यहां पर बॉडी जो डिवाइड होगी वो टू इक्वल आइडेंटिटीज में होगी, यानी हाफ्स हो जाएगी, passing through the centre of axis, इस तरीके से। तो ये हो जाएगी क्या, रेडियल सिमेट्री। आप देख सकते हैं इस तरफ रेडियल सिमेट्री स्टारफिश की। तो ये हो गया क्या आपका रेडियल सिमेट्री। तो रेडियल सिमेट्री में हमारे कौन कौन से फाइलम आएंगे आप देख सकते हैं। तो एक तो आ जाएगा सिलेंट्रेटा और दूसरा क्या आ जाएगा, दूसरा आ जाएगा टेनोफोरा, है ना, ये आ जाएंगे। अच्छा, बायलेटरल सिमेट्री मैंने आपको बताया, इसको सिंपल है याद रखना, जैसे एक ह्यूमन खड़ा हुआ है और इस तरीके से एक लाइन खींचिए तो आप देखिएगा कि बिल्कुल इक्वल आइडेंटिकली लेफ्ट में भी जाएगा और राइट में भी जाएगा, तो ये बायलेटरल होते हैं। अच्छा, बायलेटरल सिमेट्री में कौन कौन से फाइलम आएंगे हम देख सकते हैं यहाँ पर, प्लेटी हेलमिन्थीज, ठीक है, उसके बाद एस्कल हेलमिन्थीज, ठीक है, एस्कलमिन्थीज, फिर आएगा एनिलीडा और फिर आएगा ऑर्थोपोडा, मोलास्क, ठीक है, और फिर उसके बाद आप देख सकते हैं इकाइनोडर्मेटा और बाकी के जो है हम कल की क्लास में पढ़ेंगे। तो इतना समझ में आ रहा है आप लोगों को। अब यहां पर बात करते हैं बॉडी कैविटी, ठीक है। बॉडी कैविटी को हम क्या बोलते हैं, सिलोम भी बोलते हैं। बॉडी कैविटी को हम क्या बोलते हैं, सिलोम भी बोलते हैं। ऐसे समझिए, the body cavity which is lined by the mesoderm is called coelom, ठीक है। तो अगर मैं यहां पर बॉडी कैविटी की बात करूं तो ये जो दो हमारे तीन जो हमारे फाइलम है उसमें बॉडी कैविटी है नहीं। अगर मैं यहां पर बात करूं प्लेटी हेलमिन्थीज की बात करूं तो यहां बॉडी कैविटी जो है वो फॉल्स है, विदाउट बॉडी, माफ कीजिएगा, विदाउट बॉडी कैविटी है। और अगर मैं इसकी बात करूं एस्कलमिन्थीज की, तो इसकी बॉडी कैविटी क्या होगी, फॉल्स होगी। और अब इतने जो फाइलम बच रहे हैं आप लोगों को दिख रहे हैं छह, इनके अंदर क्या होगी, ट्रू बॉडी कैविटी होगी। तो ये एक चार्ट है जो आप लोगों को बनाना है, जो आप लोगों को मदद करेगा। ये जो ग्यारह फाइलम है, इलेवन फाइलम है, ये आपको चार्ट ये हेल्प करेगा कि कौन रेडियल है कौन बायलेटरल है, ये याद रखने में मदद करेगा, है ना। किसमें ऑर्गेनाइजेशन जो है सेलुलर लेवल पे है या किसमें टिश्यू लेवल पर है, ये याद रखने में मदद करेगा। और कहाँ बॉडी कैविटी है, सिलोम है, कहाँ नहीं है। तो इस चार्ट से आप सिर्फ इतना ही याद रखेंगे, लेकिन आप लोगों को परेशान नहीं होना है। जितने भी फाइलम हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आज जो है हम आठ फाइलम पढ़ेंगे, बचे हुए दो हम कल पढ़ेंगे, ठीक है। तो इनको भी मैं डिटेल में आप लोगों को बताने वाला हूं, ठीक है। फिलहाल एक चार्ट मैंने इसलिए बनाया है कि एक नजर में जो है हम बहुत सारी चीजों को देख सकें। आइए अब हम इन्हें डिटेल में पढ़ते हैं। सबसे पहले हम पोरीफेरा से स्टार्ट करते हैं। आप इसको देखिए, मैं जरा पानी पी लूं क्योंकि मुझे बहुत ही ज्यादा तेज से प्यास लग रही है, ठीक है।
हाँ जी, सॉरी स्टूडेंट्स आपको डिस्टर्ब हुआ, प्यास बहुत तेज लग रही थी। ठीक है, तो सबसे पहले हम जो फाइलम स्टार्ट कर रहे हैं वो है पोरीफेरा। अच्छा, अगर मैं पोरीफेरा की बात करूं तो इसमें कोई सिमेट्री नहीं होती है, एसिमेट्रिकल होते हैं। इसका जो एग्जाम्पल है स्पंजी, वो भी क्या है, स्पंजी भी असिमेट्रिकल है, कोई भी सिमेट्री नहीं है। अब आप इसे देखिए, कहीं से कोई सिमेट्री बनेगी, कोई भी सिमेट्री यहां पर नहीं बन रही। तो एक तो ये असिमेट्रिकल होते हैं। दूसरा, आप लोगों ने स्पंज देखा होगा अपनी लाइफ में, तो स्पंज क्या होता है, इसमें छोटे छोटे क्या होते हैं, छिद्र होते हैं, यानी पोर होते हैं, जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑस्टिया कहते हैं। क्या बोलते हैं, ऑस्टिया कहते हैं। तो आप लोगों को ये याद रखना है, पोरीफेरा में फाइलम में ऐसे एनिमल आते हैं जिसका कॉमन एग्जाम्पल्स क्या है, स्पंजीज हैं, ठीक है, and they are generally marine animals, है ना, मरीन होते हैं ये लोग, यानी समुद्र में रहेंगे। और the body of animal is porous, porous मतलब इसमें क्या होगा, छिद्र होंगे, पानी भर सकता है इस तरीके से। Water enter the body through the these pores, यानी जो छिद्र हैं, और इन पोर्स को क्या नाम दिया गया, ऑस्टिया। तो ये आप लोगों को याद रखना है, पोरीफेरा में जितने भी जीव होंगे उनके जो पोर होते हैं यानी जो छेद होते हैं उनको क्या नाम दिया गया, ऑस्टिया। ये आप लोगों को यहां पर ध्यान रखना है। तो आप यहां पर एक थ्री डी एसिड देख सकते हैं, यहां पर थ्री डी एसिड में एक हमने यहां पर क्या लगा रखा है, स्पंजीला लगा रखा है, आप देख सकते हैं, इसको मूव करके देख लीजिए, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। अब और बात करें, अच्छा ये जो छोटे छोटे छेद होते हैं, छिद्र होते हैं, पोर होते हैं, ये क्या करेंगे, ये इनको एक रास्ता देंगे, एक पाथवे बनाएंगे ट्रांसपोर्टेशन के लिए। अब ये ट्रांसपोर्टेशन क्या मदद करेगा, ये ट्रांसपोर्टेशन इन ऑर्गेनिजम्स के लिए, इन जीवों के लिए मदद करेगा क्या, खाना इकट्ठा करने की मदद करेगा, है ना, खाना इकट्ठा करने की मदद करेगा, यहाँ पे फूड गैदरिंग में मदद करेगा, रेस्पिरेटरी एक्सचेंज में मदद करते हैं, और जो वेस्टेज होती है उनको रिमूव करने में मदद करते हैं। यानी ये जो छोटे छोटे पोर होते हैं इनसे क्या करते हैं, ये जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये खाना भी अपना इकट्ठा करते हैं, है ना, रेस्पिरेटरी एक्सचेंज भी करते हैं, और साथ के साथ वेस्टेज को भी रिमूव करते हैं। अब ये जो जीव होते हैं ये क्या होते हैं, मोटाइल नहीं होते, मतलब कि इनमें कोई भी मूवमेंट नहीं होगा। अब जैसे आप यहां पर देखिए, इस थ्री डी एसिड को देखिए, यहां पर क्या आपको यहां पे कोई सिमेट्री दिख रही है, बताइए, क्या कोई सिमेट्री दिख रही है? अगर मान लीजिए मैं यहां पर फॉर एग्जांपल पेन से इस तरीके से अगर रेडियल सिमेट्री चेक करना चाहूं तो क्या आपको कोई इक्वल सिमेट्री दिख रही है? आप कहेंगे नहीं। तो ये जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जीव जो होते हैं, जो पोरीफेरा फाइलम में आते हैं, ये एसिमेट्रिकल होते हैं, ठीक है। उसके अलावा ये मल्टी सेल्यूलर होते हैं। बाइसेक्सुअल का मीन्स यानी ये जो जीव होंगे, ऑर्गेनिजम्स होंगे, इनमें क्या होगा, मेल और फीमेल दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स पाए जाएंगे। यूनिसेक्सुअल का मतलब होता है सिर्फ एक ही ऑर्गन पाया जाना। जैसे अगर हम इंसानों की बात करें, ह्यूमंस की बात करें, तो हम यूनिसेक्सुअल हैं, यानी अगर मैं मेल हूं तो मेरे पास जो है मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होंगे, और अगर कोई फीमेल है तो उनके पास फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होंगे, लेकिन इनके पास दोनों ऑर्गन होते हैं, मेल और फीमेल दोनों। तो ये हो गए बाइसेक्सुअल, ठीक है, और आउटर स्केलेटन के। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट बात देखिए, आपके एग्जाम में सबसे ज्यादा क्वेश्चंस एग्जाम्पल से ही आते हैं, तो एग्जाम्पल्स को याद रखना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो पोरीफेरा में कौन-कौन से एग्जाम्पल्स आते हैं हम देख सकते हैं, स्पंजीला, ठीक है, साइकॉन, और लास्ट में आपका सबसे इंपॉर्टेंट स्पॉन्जिया। ये तीनों एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं जिनसे क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। आइए तो चलिए एक क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं। यहां पर लिखा हुआ है साइकॉन, स्पंजीला, ठीक है, एंड यहां पर लिखा हुआ है तीसरा स्पॉन्जिया। तो ये जो एग्जाम्पल है बताइए किस फाइलम के हैं। तो यहां पर आप लोगों के ऑप्शंस मेंशन है, सिलेंट्रेटा, प्लेटीहेल्मिन्थीस, ठीक है, टेनोफोरा और लास्ट में है पोरीफोरा। बताइए क्या होगा आंसर, कमेंट करके बताइए जो भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। बिल्कुल शिवम मिश्रा जी बिल्कुल सही कह रहे हैं कि सर इसका आंसर डी होगा। तो बिल्कुल अभी अभी मैंने आप लोगों को ये एग्जाम्पल्स बताए हैं, आपने देखे भी होंगे, तो ये हमारे यहाँ पर मेंशन भी हैं। अब हम बैक आते हैं, ठीक है, अब हम बैक आते हैं और अब हम क्या पढ़ेंगे, अब हम पढ़ेंगे अगला फाइलम जिसका नाम है सिलेंट्रेटा। सिलेंट्रेटा बोलिए या फिर आप इसे नाइडेरिया बोलिए, दोनों एक ही बात है इस फाइलम की। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं। तो अगर मैं बात करूं सिलेंट्रेटा फाइलम की, तो इसका सबसे मुख्य, सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिज्म जो है वो हाइड्रा है, ठीक है, हाइड्रा है। आइए इसके बारे में जानते हैं कि इसके बारे में क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इनकी जो बॉडी कैविटी होती है ये होलो होती है, ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। और ये एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, और ये क्या होते हैं, ये डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। डिप्लोब्लास्टिक मैंने आप लोगों को बताया था क्या होगा डिप्लोब्लास्टिक, मैं फिर रिपीट कर देता हूं। Animals in which the cell are arranged in two embryonic layer is called diplo, sorry माफ कीजिएगा, is called diploblastic. तो ये मैंने आप लोगों को बता दिया। आगे क्या लिखा है, they have central gastrovascular cavity with a single opening mouth on hypostome. तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो आप लोगों को याद रखनी है, आपके एग्जाम में पूछा जाएगा सिलेंट्रेटा से रिलेटेड। सिलेंट्रेटा जो फाइनल है, अगर मैं इसकी बात करूं तो इस फाइलम में सिर्फ एक ही छिद्र पाया जाता है जो इनका मुंह होता है, और उसको क्या बोला जाता है, हाइपोस्टोम बोला जाता है। ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है।
इसके अलावा, ठीक है, अच्छा, इस फाइलम में जो भी जीव है ये दो पार्ट में बांट दिए गए हैं, एक है पोलिप और दूसरा है मेडूसा। ठीक है, आप देख सकते हैं पोलिप और मीडूसा इसमें बांटा गया। अब सिंपल है, इनको इनकी शेप के आधार पर बांटा गया है। तो जो पोलिप है वो सिलेंड्रिकल है, है ना, और जो मीडूसा है ये क्या है, ये बैल की शेप में है, यानी घंटी की शेप में बोल दीजिए, बैल की शेप में बोल दीजिए, या फिर अम्ब्रेला की शेप में बोल दीजिए। देखिए आप यहां पर देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूं। यहां पर आप देखिए, ये आपको बैल की शेप में नहीं दिख रहा है। आप इस एसिड को देखिए, घंटी जो होती है, बैल बोलिए अम्ब्रेला बोलिए, इस तरीके से दिख रहा है आप लोगों को, है ना। तो पोलिप जो होंगे वो सिलेंड्रिकल होंगे और मीडूजा जो होंगे वो क्या होंगे, बैल की शेप में होंगे। अब इनके एग्जाम्पल्स की बात करें तो एग्जाम्पल्स आप लोगों को याद रखने जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। हाइड्रा इनका सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, हाइड्रा, ठीक है। ऑरेलिया जिसको जेलीफिश भी कहते हैं, कोरल, है ना। तो ये इनके मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं जो आप लोगों को याद रखने हैं और आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। फाइसालिया, है ना, जिसको पोर्चुगीज मैन ऑफ वॉर भी बोला जाता है, और इसका सी एनेमोनी, ठीक है, ये आप लोगों को याद रखने हैं। तो एग्जाम्पल्स हैं। चलिए अब हम आगे चलते हैं, एक क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं। यहाँ पर jellyfish is an example of which type of phylum. तो बताइए क्या आंसर होगा, प्रोटोजोआ, है ना, टेनोफोरा, या फिर पोरीफेरा, या फिर नाइडीरिया। बताइए क्या आंसर होगा, अभी हमने पढ़ा है, जल्दी से कमेंट में बताइए। मैंने आपको बताया था कि एग्जाम्पल से क्वेश्चन आने ही आने हैं, सबसे ज्यादा एग्जाम्पल से क्वेश्चंस आते हैं। बहुत बढ़िया, धनंजय अशोक जी बिल्कुल सही बोल रहे हैं, नाइडीरिया, ये आपका करेक्ट आंसर होगा, बिल्कुल सही। तो यहां पर देखिए मेंशन है जेलीफिश जो है फाइलम है किसका, मतलब जेलीफिश किस फाइलम में आती है, नाइडीरिया में आती है, और लगभग इनकी 11,000 स्पीसीज है, है ना यहाँ पर। चलिए आगे चलते हैं, बैक करते हैं। अब हम यहां पर थर्ड फाइलम पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है प्लेटीहेलमिन्थीस। इसको हम पढ़ेंगे, ठीक है, इसको हम पढ़ेंगे। तो अगर मैं इनकी बात करूं तो आप यहां पर देख सकते हैं एक टेप वॉर्म की तरह आप लोगों को देखेगा। इसका नाम टेप वॉर्म इसलिए पड़ा है क्योंकि ये टेप की तरह दिखता है। एक थ्री डी एसेट आप यहां पर देख सकते हैं, प्लेनेरिया, प्लेनेरिया कुछ इस तरीके से दिखता है। देखिए प्लेनेरिया दिख रहा है आप लोगों को, ठीक है, तो अगर मैं बात करूं तो ये जो होते हैं इनकी बॉडी जो होती है वो फ्लैट होती है, है ना, इनकी बॉडी क्या होगी, फ्लैट होगी। डोर्सोवेंट्रली अगर मैं बात करूं, यानी यहां पर बात हो रही है सरफेस की, तो ये क्या होगी, फ्लैट होगी, दिखने में कैसी लगेगी, फ्लैट लगेगी, है ना, इसीलिए इनको हम लोग फ्लैट बॉम्ब भी बोलते हैं। अच्छा, अब इनकी बॉडी देखिए, अभी तक आपने जो दो फाइलम मेरे से पढ़े थे उन दो फाइलमों में मैंने आप लोगों को क्या बताया था कि इनकी बॉडी जो होती है वो डिप्लोब्लास्टिक होती है, लेकिन अब इनकी बॉडी जो होगी वो ट्रिप्लोब्लास्टिक होगी, यानी animal in which the cells are arranged in three embryonic layers. ठीक है, बात समझ में आ रही है। और उनके नाम क्या होंगे, एक्टोडर्म जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, मीजोडर्म और एंडोडर्म। तो ये क्या हो जाएंगे, ट्रिप्लोब्लास्टिक हो जाएंगे। ठीक है, इतनी बात समझ में आ रही है। और अगर मैं बात करूं यहां पर सिलोम की, तो इनकी बॉडी में ट्रू कैविटी नहीं होगी, है ना, इनकी बॉडी कैविटी जो होगी वो ट्रू नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि ये फ्लैट बॉम्ब है। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। और ये जो होते हैं बाइसेक्सुअल होते हैं, यानी एक ही जीव के पास जो है मादा और नर, यानी मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स मिलेंगे। क्लियर। अब चलिए इनके एग्जाम्पल्स भी देखते हैं, इनके मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स कौन-कौन से हैं देख लेते हैं। इसके अलावा यहां पर एक एसिड लगा हुआ है, आप देख सकते हैं लीवर फ्लूक का, देखिए लीवर फ्लूक है ये, ये किस तरीके से दिखता है, तो आप देख सकते हैं ये भी फ्लैट है, इस तरीके से देखिए ये भी क्या है, फ्लैट है। इसीलिए यहां पर इस फाइलम को जो है फ्लैट वॉर्म के नाम से भी जाना जाता है। शिवम मिश्रा जी, काम चल रहा है, बहुत जल्दी ही हम लोग बायोलिंगुअल आएंगे, है ना। चलिए, there is a lack of blood circulatory system, यानी इनके पास ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं होगा और रेस्पिरेटरी सिस्टम भी नहीं होगा, डाइजेस्टिव सिस्टम भी नहीं होगा। तो अब इनके एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं। मैं बार-बार आप लोगों से यही बोल रहा हूं कि हर एक फाइलम के एग्जाम्पल्स याद रखने ही हैं। इवन ये समझ लीजिए कि ये जो शुरू के आठ फाइलम है उनके तो एग्जाम्पल्स आपको याद करने, क्योंकि क्वेश्चंस वहां फाइलम से बनने के बहुत ज्यादा चांसेस रहते हैं। ठीक है, तो शिवम मिश्रा जी कुछ दिन के लिए माफी दे दीजिए, बहुत जल्दी हम लोग जो है नोट्स को लाएंगे, बायोलिंगुअल लाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर पहला एग्जाम्पल हो गया प्लेनेरिया, टेप वॉर्म और लीवर फ्लूक। ठीक है, ये आप लोगों को याद रखने हैं। आइए क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं, देखते हैं जो है बच्चे क्या आंसर करते हैं इसका। Which phylum of animals is also called flat worm? तो यहां पर है भाई आप लोगों का मोलास्क, है ना, मोलास्का बोल सकते हैं, कॉर्डेटा बोल है, और तीसरा है टेनोफोरा, और लास्ट है प्लेटी हेलमिन्थीस। बताइए क्या आंसर है? बिल्कुल शिवम मिश्रा जी ने सबसे पहले आंसर दिया कि सर इसका आंसर डी होगा। गुड। और बाकी के बच्चे भी बताएं जल्दी से क्या आंसर होगा इसका।
तो इसका आंसर डी होगा। सॉल्यूशन हम लोग देख लेते हैं, तो सॉल्यूशन आप लोगों के सामने है, ठीक है। और देखिए ये बात मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूं, जो मैंने एक चार्ट बनाया था, प्लेटी हेलमिन्थीस जो है ये किस में आएंगे, बायलेटरल आएंगे, सिमेट्रिकल आएंगे, ये मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूं, रेडियल और बायलेटरल। एक मैंने आपको ग्राफ दिखाया था, उस ग्राफ से आप लोगों को याद रखना है, पूरा चार्ट बताया था, ठीक है। तो ये हम लोग पहले ही जान चुके हैं उस ग्राफ के माध्यम से। आइए बैक आते हैं, ठीक है। तो तीन फाइलम हमने यहाँ पे पढ़ लिए हैं, अब हम फोर्थ फाइलम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, ठीक है, एस्कलमिन्थीस। एस्कलमिन्थीस को एक नाम से और जाना जाता है, चलिए मैं वहां पर जाके इसको लिख देता हूं। अस्कलमिन्थीस जो है एक नाम से और जाना जाता है, कौन बताएगा जल्दी से बताइए, कौन बताएगा इसको किस नाम से और जाना जाता है? देखिए किसी ने जवाब दिया, ठीक है शिवा मिश्रा जी बिल्कुल, अभी तक किसी ने जवाब नहीं दिया। तो इसको जो है निमेटोड्स नाम से भी जाना जाएगा, ठीक है, ये आप लोगों को याद रखना है, जैसे उसको फ्लैट बॉम्ब के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अब इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि जब भी आप इसके किसी भी ऑर्गेनिजम्स को लेंगे, किसी भी जीव को लेंगे, जैसे मान लीजिए आपने एस्केरिस ले लिया, तो इस एस्केरिस को क्या है आप काट के देखिएगा और आप इसका क्रॉस सेक्शन देखना। क्रॉस सेक्शन समझते हैं जो फ्रंट से दिखता है, जैसे ये मार्कर आपको फ्रंट से कैसा दिख रहा है, सर्कुलर, तो इसका क्रॉस सेक्शन जो होता है वो राउंड दिखता है, सर्कुलर दिखता है, इसीलिए इन लोगों को जो है अगर हम बात करें तो राउंड वॉर्म की कैटेगरी में भी डाल सकते हैं। बात समझ में आई? यानी निमेटोड्स जो होते हैं अगर हम इनके बॉडी को काट के देखें तो इनका क्रॉस सेक्शन हमें कैसा दिखेगा, राउंड टाइप का दिखेगा, इसीलिए हमने इसको क्या नाम दे दिया, नेमेटोड्स भी दे दिया, एस्कलमिन्थीस भी बोल दिया, और हम इसको राउंड वॉर्म भी बोल सकते हैं। अच्छा, ये फ्री लिविंग भी होते हैं और पैरासाइटिक भी हो सकते हैं, और ये होते हैं सबसे पहले, अभी तक आपने जितने भी तीन फाइलम पढ़े थे सब बाइसेक्सुअल थे, लेकिन अब ये जो हमारा फोर्थ फाइलम है निमेटोड, यहां से स्टार्ट हो जाता है कि जो ऑर्गेनिजम्स होंगे, जो जीव होंगे वो यूनिसेक्सुअल होंगे, यानी जो मेल होगा उसके पास मेल ऑर्गन होंगे और जो फीमेल होंगे उनके पास फीमेल ऑर्गन होंगे, ठीक है। तो निमेटोड्स में जो फीमेल होती हैं उनके लेंथ ज्यादा लंबी होती है, इतनी बात समझ में आ रही है। अच्छा, इनकी बॉडी जो होती है, their body is monolithics and covered with cuticles, यानी कहने का मतलब मोनोलिथिक का मतलब है जैसे आप लोगों ने केचुआ देखा होगा, अर्थवॉर्म देखा होगा, तो आपने देखा होगा कि अर्थवॉर्म जो होता है उसकी बॉडी में सेगमेंट बने होते हैं, ऐसे खाने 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 टाइप के पड़े होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, इनकी बॉडी एक होगी, यानी अखंड होगी, कोई भी खंड नहीं होगा उसमें, मोनोलिथिक होगी। और क्यूटिकल का मतलब यहां पर यह है, क्यूटिकल का मतलब यहां पर क्या है कि इनकी जो ऊपरी परत होगी वो मृत होगी, मतलब डेड स्किन टाइप की होगी, ये कहना चाह रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं हम यहाँ पे।
अब आपको मैं बता दूं कि इनकी बॉडी में जो वेस्टेज बनेंगे वो वेस्टेज जो है एक्सक्रीटरी ट्यूब्स के द्वारा क्या होंगे, बाहर जाएंगे। ठीक है, देखिए यहां पे मेंशन है an excretory tube remove body wastage from the body cavity, ठीक है, थ्रू द एक्सक्रीटरी पोर। आप यहां पर देख सकते हैं हुक वॉर्म एक एग्जांपल मैंने लगाया है, यहां पर वो पोर आपको दिख रहा होगा। देखिए इसको रोटेट करते हैं, देखिए दिख रहा है ये पोर, इसके द्वारा क्या होगा, यहां से वेस्टेज बाहर जाएंगे। अब इनके एग्जाम्पल्स हम लोगों को याद रखने हैं। एस्केरिस जिसको हम राउंड वॉर्म भी बोलते हैं, एग्जाम्पल बहुत जरूरी है। और मैंने भी ऐसा नहीं है एग्जाम्पल्स बहुत सारे होते हैं, लेकिन मैंने आपको दो दो तीन तीन एग्जाम्पल्स दिए हैं जो सबसे ज्यादा आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ताकि आप लोगों को बहुत याद ना करना पड़े। बात समझ में आ रही है? वुकेरेरिया, वुकेरेरिया और फिर आपका हुक वॉर्म, फिर आपका हुक वॉर्म, एंसीलोस्टोमा, एंसीलोस्टोमा जिसको हम क्या कह सकते हैं, हुक वॉर्म भी कह सकते हैं, जिसका आपको थ्री डी एसिड मैंने यहां पर दिखाया है। ठीक है, चलिए तो आइए अब इस क्वेश्चन का आंसर करते हैं। Which of the following is a monogenetic parasite? तो पहला है हाइड्रा, फेसियोला, फिर है एस्केरिस और फिर है यहां पे अर्थवॉर्म। तो क्या आंसर होगा इसका, जल्दी से कमेंट में जवाब करिए आप लोग। और जितने भी बच्चों ने हमारे इस वीडियो को लाइक कर दिया है उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। तो एस्केरिस सी, सबसे पहले धनंजय जी का आंसर आया है, चलिए इसे सबमिट करते हैं। और एक और बात आप लोगों को समझ में आ रहा है, कोई भी डाउट है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं बेझिझक। इसके अलावा कल जो क्लास हुई थी यानी यस्टरडे, उसमें मैंने आप लोगों को एक क्वेश्चन दिया था। तो मैंने कई बच्चों का देखा कि उन्होंने इस वीडियो के कमेंट में, जो कल का वीडियो था उसके कमेंट में आंसर दिया था। तो इसी तरीके से जो भी होमवर्क का क्वेश्चन आता है उसका कमेंट में आपको आंसर देना है। मैं देखता हूं आप सभी का आंसर, ठीक है। आज भी मैं आपको होमवर्क क्वेश्चन दूंगा क्लास के एंड में। तो ये हमारा सॉल्यूशन आप देख सकते हैं। तो हम लोगों ने ये चार फाइलम यहां पर फिनिश कर दिए हैं। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, एनिलीडा फाइलम पढ़ेंगे, ठीक है। पांचवा फाइलम पढ़ेंगे एनिलीडा। आइए, एनिलीडा में आपने केचुआ सुना होगा, अर्थवॉर्म सुना होगा, ये सब आते हैं, लीच वगैरह जो आते हैं ये सब आएंगे। तो देखिए यहाँ पर मैं एक वीडियो प्ले करता हूँ, देखिए, और इस वीडियो को देखिए, ये एक अर्थवॉर्म है जिसको केचुआ कहते हैं, किस तरीके से खाने को खाने का प्रयास कर रहा है। अगर आप इस केचुए को देखें तो देखिए फूड किस तरीके से अंदर जा रहा है, आपने देखा, और ये वेस्टेज यहाँ से बाहर जा रहे हैं। तो एक बात यहाँ पर क्लियर हो गई इस वीडियो को देख के कि इसके पास माउथ भी है और देखिए इसके पास इधर यानी हेड भी है और टेल भी है। एक बात तो क्लियर हो गई जहां से वेस्टेज कर निकल रहे हैं। इतनी बात समझ में आई।
और आप यहां पर देख सकते हैं थ्री डी एसिड में कि ये जो अर्थवॉर्म है इसकी बॉडी देखिए सेगमेंट में बटी हुई है, देखिए छोटे छोटे सेगमेंट में बटी हुई है, आप गौर से देखिए बटी हुई है। तो एनिलीडा के पास जो आएंगे, जो भी ऑर्गेनिजम्स आएंगे, जो भी जीव आएंगे, उनकी बॉडी एक तो सिलेंड्रिकल होगी और सेगमेंटेड होगी, यानी छोटे छोटे खंड में बटी होगी, और इनके हेड भी होंगे और टेल भी होगी, देख सकते हैं। और बायलेटरल अगर मैं बोलूं तो ये बायलेटरल होंगे और सिमेट्रिकल होंगे, है ना। जैसे अगर मैं इसको इस तरीके से बांट दूं, एक खींचूं, तो जैसा राइट साइड में आएगा वैसा ही लेफ्ट साइड में होगा। तो ये बायलेटरल सिमेट्रिकल हो गया, जो कि मैंने शुरू में चार्ट में आप लोगों को बताया था। इसके अलावा ये होंगे ट्रिप्लोब्लास्टिक। ट्रिप्लोब्लास्टिक भी मैं आप लोगों को बता चुका हूं, ऐसे जीव, ऐसे एनिमल्स जिनकी एम्ब्रियोनिक लेयर जो होंगी वो कितनी होंगी, तीन होंगी, ऐसे सेल से बने होंगे, है ना, एक्टोडर्म, मीसोडर्म और एंडोडर्म, ये भी मैं आप लोगों को बता चुका हूं। क्लियर हो रही बात? और they have true body cavity, यानी अब एनिलीडा फाइलम से स्टार्ट होगा ऐसे जीव जिनकी बॉडी के अंदर कैविटी होगी, यानी बॉडी कैविटी का मतलब वहां पर एक खाली जगह होगी, गुफा टाइप की एक स्पेस होगी, ये कहना चाह रहे हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं कि ये कहां कहां पाए जाते हैं ये जीव, तो ये जीव आपको मरीन यानी समुद्री जीव भी हैं, फ्रेश वाटर में भी मिलेंगे, फ्री लिविंग भी होंगे और पैरासाइटिक भी होंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, एनिलीडा में आते हैं हमारे कौन से जीव, जैसे केचुआ हो गया, अर्थवॉर्म हो गए, है ना, नेरिस हो गए, इनकी बात करूं तो इनका एक्सक्रीशंस होता है। अभी आपने देखा होगा वेस्टेज बाहर निकलते हुए, तो उस जगह को पूछा जाता है, है ना, इनका जो एक्सक्रीशन होता है वो पूछा जाएगा, तो उसको क्या बोला जाता है, ये आप लोगों को याद रखना है, ये नेफ्रिडिया। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है जो आप लोगों को एनिलीडा में याद रखनी है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता है, ठीक है, इसको आप लोगों को याद रखना है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ये जो हीमोग्लोबिन होता है ये प्लाज्मा में घुलता है, तो ये पूछा जाता है कई एग्जाम्स में ये कौन से जीव का होगा, तो ये केचुआ हो गया, अर्थवॉर्म का हो गया, और ये किस फाइलम में आता है, एनिलीडा में आता है। तो ये बात भी आप लोगों को याद रखनी है, ये पॉइंट भी आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है। Haemoglobin is dissolved in plasma. अब क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम स्टार्ट हो चुका है, यानी एनिलीडा से जितने भी जीव आएंगे उनकी बॉडी में क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम होगा, ठीक है। और ये क्या हो सकते हैं, ये यूनिसेक्सुअल भी हो सकते हैं और बाइसेक्सुअल भी हो सकते हैं, दोनों। यूनिसेक्सुअल का अगर मैं एग्जांपल की बात करूं, यूनिसेक्सुअल एग्जांपल में आएगा आपका नेरिस, और बाइसेक्सुअल एग्जांपल्स में आएंगे अर्थवॉर्म और लीच, ठीक है। बात समझ में आ रही है आप लोगों को? तो चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करिए। Which among the following has a segmented body? तो पहला है फाइलम मलास्का, दूसरा है आर्थ्रोपोडा, तीसरा है एनिलीडा और लास्ट है सिलेंट्रेटा। बताइए क्या आंसर होगा इसका?
तो अभी बताया मैंने आप लोगों को एनिलिडा, बिल्कुल सही बोला, बिल्कुल अभी हमने पढ़ा है, पहला पॉइंट ही हमारा यही था। धनंजय कुमार ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। तो ये हमारा सॉल्यूशन है, आप देख सकते हैं। आइए बैक जाते हैं। तो फिलहाल हम जो है पांच फाइलम पढ़ चुके हैं। अब हम यहाँ पर सबसे बड़ा फाइलम पढ़ेंगे, यानी अगर मैं Animal Kingdom में बात करूं और सबसे ज्यादा प्रजातियों की बात करूं, स्पीसीज की बात करूं, तो सबसे ज्यादा यहां पर पाई जाएंगी आर्थ्रोपोडा में। ये क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, ठीक है। दूसरे नंबर में कहां पर पाई जाएंगी? मलास्का में पाई जाएंगी। तो चलिए इसको शुरू करते हैं, ठीक है। आर्थ्रोपोडा की बात करें तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि ये इंक्लूड करेगा सबसे बड़ा फाइलम, यानी सबसे ज्यादा जीव प्रजातियां जो हैं वो यहीं पाई जाएंगी, ठीक है। और आर्थ्रोपोड का ही मतलब होता है जॉइंट लेग्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जाता है कि वो कौन सा फाइलम है जिसके जो जीव होंगे, जो एनिमल्स होंगे, है ना, उनके लेग्स जो होंगे वो जॉइंटेड होंगे। चार्ट में मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि बायलेटरल सिमेट्रिकल होती है इनके बीच, ये भी मैं आप लोगों को बता चुका हूं। ट्रिप्लोब्लास्टिक्स होते हैं, सेगमेंटेड बॉडी होगी, है ना, और सिलोमेट एनिमल्स होंगे। सिलोमेट एनिमल्स मतलब इनकी बॉडी के अंदर कैविटी पाई जाएगी, खाली जगह पाई जाएगी, ठीक है। और इनको देखकर आप ये जज कर सकते हैं, आप ये देख सकते हैं कि कहां पर सर है, कहां पर गला है, ये आप देख सकते हैं। जैसे स्पाइडर है तो स्पाइडर देखकर आप बता सकते हैं इसका हेड कहां पर है, इस तरीके से। थोरेक्स आप बता सकते हैं, है ना, एब्डोमन पेट भी बता सकते हैं। ऐसे ही आप स्कॉर्पियन में भी बता सकते हैं, है ना, बिच्छू जो होता है, तो देखकर आप बता सकते हैं कि भाई इसका एब्डोमन कहाँ है, पेट कहाँ है, इसका हेड कहाँ है, बहुत ईजिली आप देख के बता सकते हैं, ठीक है। इधर देखिए फ्रंट से आप इसे देखिए, आप लोगों को इस स्पाइडर का हेड दिख रहा होगा, आप फ्रंट से देख सकते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ से इनका एब्डोमन भी आप लोगों को दिख रहा होगा। ऐसे ही आप इसको भी रोटेट करके देख सकते हैं फ्रंट से कि देखिए इसका हेड आप लोगों को स्कॉर्पियन का दिख रहा होगा, ठीक है, दिख रहा है। तो चलिए आगे हम कुछ फैक्ट्स के बारे में जानते हैं, ठीक है। जो केकड़े होते हैं, क्रैब्स होते हैं, उन्हीं की तरीके से लूपस्टर दिखता है, ऐसा ही दिखता है, लेकिन ये अलग जीव होता है, ठीक है। इनकी जो बॉडी होती है, ठीक है, इनकी बॉडी जो होती है, their body is covered externally in a chitinous exoskeleton, chitinous exoskeleton, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर। और इनके पास जो होता है ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, जैसे कॉकरोच है उसके पास भी ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होगा। और इनका जो एक्सक्रीशंस होता है, एक्सक्रीशन मतलब जो वेस्टेज इनकी बॉडी से बाहर जाते हैं वो किस ट्यूब के द्वारा बाहर जाते हैं, ये ट्यूब आप लोगों को याद रखना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्यूब है, है ना, इसीलिए मैंने इसको यहाँ पर मेंशन किया है ताकि आप यहाँ पर इसको याद कर सकें।
मल्पीघियन। तो ये क्या होगा, मल्पीघियन ट्यूब है जिसके द्वारा जो है एक्सक्रीशंस होता है। अब इनके एग्जाम्पल्स जो है वो क्या है आप देख सकते हैं, prawn, butterfly, spider, scorpion, crab, centipedes, mite, tick, bee, lobster, mosquitoes, grasshoppers and etcetera. ये इनके क्या है, एग्जाम्पल हैं। चलिए अब हम इन पे एक क्वेश्चन करते हैं। तो बताइए, locust, butterfly, scorpion and prawn are the example of which phylum. तो पहला ऑप्शन है एनिलीडा, फिर दूसरा है कॉर्डेटा, फिर है आप लोगों का आर्थ्रोपोडा और लास्ट है प्लेटीहेलमिन्थीस। ये जो लोकस्ट होता है ये क्या होता है, ये टिड्डे की तरह ही होता है, ग्रास होपर की तरह होता है, बस उससे थोड़ा सा साइज में छोटा होता है, दिखने में वो सेम टू सेम लगते हैं। ग्रास होपर जो है ग्रीन होता है, ये थोड़ा सा जो है फीका टाइप का होता है। तो यहां पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आर्थ्रोपोड। बिल्कुल सही आंसर दिया है यहाँ पर शिवम और धनंजय आपने। तो ये हमारे एग्जाम्पल्स हैं जो कि मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ जॉइंट लेग्स के बारे में, है ना। सागर महाराणा जी आपका भी आंसर बिल्कुल ठीक है। बैक जाते हैं। अब हम यहाँ पर देखिए, हम कितने सिक्स फाइलम्स हम पढ़ चुके हैं। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, मोलास्का पढ़ने वाले हैं। क्या पढ़ने वाले हैं, मोलास्का। तो आइए शुरू करते हैं। तो एक थ्री डी एसिड देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये ऑक्टोपस है, एग्जाम्पल है जो कि किस में आता है, मोलास्का फाइलम में आएगा, आप देख सकते हैं। तो मैं आप लोगों को ये बात पहले ही बता चुका हूं, जो मैंने आपको एक चार्ट बताया था कि इनकी जो सिमेट्री होती है वो कैसे होती है, बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं, ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, और यहां पर बात करें तो ये सिलोमेट होते हैं, यानी इनकी बॉडी में कैविटी पाई जाएगी, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, इनकी बॉडी जो है वो कवर होती है एक सेल से, तो उस सेल को क्या बोला जाता है, ये आप लोगों से एग्जाम में पूछा जाएगा। Calcareous, calcareous cell, calcium carbonate से बना होता है। हाँ, और बिल्कुल सही बोला शिवम जी, ये सेकंड लार्जेस्ट फाइलम है, यानी अगर मैं बात करूं आर्थ्रोपोड के बाद जो सबसे ज्यादा जीव पाए जाएंगे वो इन्हीं में पाए जाएंगे, ठीक है, है ना। और ये कैसे होते हैं, अनसेगमेंटेड होते हैं, इनके पास अलग से एक हेड होगा, मस्कुलर फुट होंगे और विसरल हम्स होंगे। विसरल हम्स मतलब इंटेस्टाइन से रिलेटेड है, आंतों से तो इनके होते हैं। इतनी बात समझ में आई। इनके पास जो सर्कुलेटरी सिस्टम होगा वो ओपन होगा, है ना। और अब ये बात आप लोगों को याद रखनी है, ये सबसे ज्यादा पूछी जाती है, ये मैं यहां पर लिख दूं, इंपॉर्टेंट। कई बार आप लोगों से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है और वो क्वेश्चन ये होता है कि मोलास्का फाइलम जो है उसमें जो जीव पाए जाते हैं उनके ब्लड का कलर क्या होता है, तो ब्लू होता है। और उससे भी ज्यादा जो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है वो ये है कि ऑक्टोपस के ब्लड का कलर क्या होता है, तो ये ब्लू होता है। रीजन क्योंकि इनके ब्लड में एक प्रेजेंस होता है हीमोसाइनिन, ये आप लोगों को याद रखना है, आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। और इनके पास रेस्पिरेटरी सिस्टम भी होता है, एक्सक्रीटरी फंक्शंस भी होते हैं। आप यहाँ पर कुछ एग्जांपल देख सकते हैं, स्क्विड यहाँ पर है, है ना, आप देख सकते हैं। आ रही है बात समझ में? ठीक। तो mouth of Mollusca contain radula for feeding, ठीक है। Example octopus, snail, oysters, squids, cuttlefish. तो इनके एग्जाम्पल याद रखिएगा। चलिए आइए क्वेश्चन करते हैं इस पे। क्वेश्चन है, despite the structural diversity they are characterized by having a soft body protected by a calcareous shell developing from the mantle layer. तो क्या एग्जाम्पल होगा, आप देख सकते हैं यहाँ पर, क्या आंसर होगा जल्दी से बताइए। तो इनका आंसर बनेगा यहाँ पर सी। क्या बनेगा? सी, मोलास्का, ठीक है। तो यह यहाँ पर मेंशन है सॉल्यूशन। आइए हम बैक जाते हैं और अब हम यहाँ पर आज की क्लास के लिए जो हमारा लास्ट बचता है, है ना, इसको करते हैं। मतलब लास्ट नहीं, अभी दो हमारे फाइलम और बचे हैं जिसको हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे, और जो क्लासेस हैं उनको भी हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। मैमल क्लास हो गई या फिश की क्लास हो गई, या फिर अगर मैं बात करूं एम्फीबियन क्लास हो गई या रेप्टाइल क्लास हो गई, उसको हम कल नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है, क्योंकि अभी उतना टाइम बचा नहीं है। तो अब हम यहाँ पर आज की क्लास का लास्ट फाइलम करेंगे जो कि है इकाइनोडर्मेटा। इकाइनोडर्मेटा इसको करेंगे, जानेंगे। तो आप देखिए यहाँ पर एक स्टार फिश है, देख पा रहे हैं स्टार फिश को, और ये सी अर्चिन है, ठीक है। आइए इसके बारे में जानते हैं। तो स्टार फिश, आप जब आप मेरे लेक्चर में शुरू में जुड़े होंगे तो मैंने आप लोगों को बताया था रेडियल सिमेट्री के बारे में बताया था। तो स्टार फिश जो होगी, अगर मैं बात करूं यहाँ पे इकाइनोडर्मेटा की, अगर मैं बात करूं तो इनकी सिमेट्री अब आप याद रखिएगा, हमारे से यही गलती हो जाती है एग्जाम में कि अभी तक हम बायलेटरल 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 पढ़ते हुए आ रहे हैं, तो हमें लगता है कि यहाँ भी बायलेटरल होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पर क्या आ जाएगा, रेडियल आ जाएगा। क्योंकि देखिए सिंपल है, अगर मैं इसको इस तरीके से बांटूं, ठीक है, रेडियल यानी सेंटर ऑफ एक्सिस में बांटूं, तो आप देख सकते हैं कि यहां पर इक्वल हाफ्स आएंगे, है ना, आइडेंटिकल यहां पर जो है हाफ्स आएंगे। क्लियर हो रही है बात? तो रेडियल सिमेट्री आएगी यहां पर, और ये भी ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं और यहां पे भी ट्रू कैविटी पाई जाएगी। क्लियर?
और इनके पास कैल्शियम कार्बोनेट का जो है एंडोस्केलेटन होगा। अभी तक आपने देखा एक्सोस्केलेटन चला था, लेकिन अब यहां पर एंडोस्केलेटन की बात हो रही है, यानी यहां पर जो स्केलेटन होगा वो बॉडी के अंदर होगा। ये जो है फ्री लिविंग मरीन एनिमल्स होते हैं और यूनिसेक्सुअल होते हैं, यानी इनके पास मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन अलग-अलग होंगे। मेल के पास मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होंगे, फीमेल के पास फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होंगे। इनके पास एक प्रॉपर डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, यानी माउथ भी होगा, जैसे हम लोगों के पास माउथ होता है खाना खाने के लिए, और एनएस भी होता है वेस्टेज को बाहर निकालने के लिए, सेम इनके पास भी होगा, ठीक है। बट यहां पर अगर मैं बात करूं तो एक्सक्रीटरी सिस्टम जो होगा वो एब्सेंट होगा। तो आप यहां पर सी ककम्बर देख सकते हैं, तो यहां पर एक्सक्रीटरी सिस्टम जो होता है वो नहीं होता है, इस तरीके से वेस्टेज यहां पर जाएगा। And excretory system is absent. और इसके अलावा इनके पास होता है वाटर वैस्कुलर सिस्टम, और वाटर वैस्कुलर सिस्टम ही इनको हेल्प करता है आगे बढ़ने में, यानी लोकोमोशन में, किसी को कैप्चर करने में, खाना वगैरह कैप्चर करना है या फूड को ट्रांसपोर्ट करना है या रेस्पिरेशन करना है, ये हेल्प करता है वाटर वैस्कुलर सिस्टम इनकी। इतनी बात क्लियर हो गई। बस अब इनके एग्जाम्पल्स हम लोगों को याद रखने हैं। स्टारफिश इनके एग्जाम्पल में आता है, सी अर्चिन इनके एग्जाम्पल में आएगा। आ रही है बात समझ में? यहाँ पे आप लोगों को सी लिली हो गया, सी ककम्बर हो गया, तो ये इनके एग्जाम्पल्स हैं। आइए एक क्वेश्चन इस पे करते हैं हम लोग। आप इस क्वेश्चन को पढ़ लीजिए, सारे एग्जाम्पल्स को। स्टारफिश यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो बताइए क्या इसका आंसर होगा? तो इसका आंसर होगा ए। बिल्कुल शिवम जी बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप। तो यहाँ पर स्टारफिश है, सी अर्चिन है, सी लिली है, सारे एग्जाम्पल अभी हम पढ़ के आए हैं। तो यहाँ पर है इकाइनोडर्मेटा, एनिलीडा, है ना, प्लेटीहेलमिन्थीस और आर्थ्रोपोडा। तो चलिए इसको आंसर लगाते हैं। और ये हमारा जो है एक्सप्लेनेशन है, आप देख सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं। तो इस तरीके से अब मैं आपसे कहूंगा कि मैंने आप लोगों के आठ फाइलम कवर कर दिए हैं। दो इंपॉर्टेंट फाइलम आपके और बचे हैं जो कि मैं आपके नेक्स्ट क्लास यानी टुमारो क्लास में कराने वाला हूं। तो ये हमारी समरी है। आइए हम एक नज़र में समरी देखते हैं, डिटेल में तो नहीं, लेकिन मैं बोर्ड से हट जाऊंगा ताकि आपको पूरे नोट्स यहाँ पर दिख सके कि हमने क्या पढ़ा है। तो दो मिनट हम समरी को देते हैं। तो सबसे पहले हमने फाइलम पोरीफेरा पढ़ा और हमने जाना कि इसका जो कॉमन नेम है वो स्पंजी है और ये मरीन होते हैं, ठीक है। इनकी बॉडी में छोटे-छोटे छिद्र होंगे, पोर होंगे, जिनको ऑस्टिया कहा जाता है। यही पोर जो हैं वाटर ट्रांसपोर्टेशन में इनकी हेल्प करते हैं। ये नॉन मोटाइल है, यानी मोशन नहीं करेंगे, इधर उधर नहीं जा सकते, मल्टी सेलुलर होते हैं, बाइसेक्सुअल होते हैं। ये सारी बात हमने जानी।
नेक्स्ट फिर हमने पढ़ा था फाइलम नाइडेरिया, जिसको हम सिलेंट्रेटा भी बोलते हैं। इनकी बॉडी जो होती है, कैविटी जो होती है वो होलो होती है। ये एक्वेटिक एनिमल होते हैं और डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, ये मैंने आप लोगों को बताया। इनका जो माउथ होता है उसका नाम क्या बोला गया है, हाइपोस्टोम, सिर्फ एक ही छिद्र होता है, ये मैंने आपको बताया। ये भी दो तरीके के होते हैं, पोलिप या फिर मेडूजा, ये होते हैं। पोलिप जो होता है वो सिलेंड्रिकल जैसा दिखता है और मेडूजा जो है वो अम्ब्रेला या फिर बेल घंटी की तरीके से दिखता है, ये हमने पढ़ा। देन हमने थर्ड फाइलम पढ़ा था यहाँ पर प्लेटीहेलमिन्थीस, ये हमने पढ़ा और हमने जाना कि ये जो होते हैं फ्लैट बॉडी में होते हैं, है ना, इसीलिए इनको जो है फ्लैट वॉर्म भी कहा जाता है। इनकी बॉडी में थ्री लेयर होती हैं, एम्ब्रियोनिक लेयर जो होती हैं थ्री होती हैं, है ना, इसी के लिए इनको ट्रिप्लोब्लास्टिक कहा गया है, ठीक है। ये भी बाइसेक्सुअल होते हैं, यानी एक ही जीव के पास नर और मादा दोनों अंग होंगे। इनके अंदर जो है ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम नहीं होगा, रेस्पिरेटरी सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं होंगे, तो ये हम जान चुके हैं। उसके बाद हमने कौन सा फाइलम पढ़ा था, फिर हमने यहाँ पर जो फाइलम पढ़ा था वो फाइलम क्या था, आप देख सकते हैं, ठीक है, एस्कलमिन्थीस, जिसको मैंने आप लोगों को बताया भी था, निमेटोड कहा जाता है, है ना, ये मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। अगर हम इनका क्रॉस सेक्शन देखेंगे तो वो क्या लगेगा, राउंड सा मिलेगा, इसलिए इनको राउंड वॉर्म बोला जाता है। ये फ्री लिविंग भी होते हैं, पैरासाइटिक भी होते हैं, ये मैंने आप लोगों को बताया था। इनके अंदर जो है एक्सक्रीटरी के लिए, एक्सक्रीशन के लिए एक्सक्रीटरी ट्यूब होती है, ये बताया था मैंने आप लोगों को, और इनके एग्जाम्पल्स मैंने बताए थे आपको। फिर मैंने आप लोगों को एनिलीडा फाइलम बताया। एनिलीडा में मैंने आप लोगों को बताया कि इनकी बॉडी जो होगी वो सेगमेंटेड होगी और सिलेंड्रिकल होगी, ये मैंने बताया। इनमें साफ-साफ आपको हेड और टेल अलग-अलग दिखेगा। ये बायलेटरल सिमेट्रिकल होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्ट होते हैं, है ना, और इनका जो रिप्रोडक्शन होता है वो सेक्सुअल होता है। ट्रू बॉडी कैविटी इनमें पाई जाएगी, इसीलिए सिलोमेट होते हैं। एक्सक्रीशन इनका जिस अंग से होता है उसको नेफ्रीडिया बोला जाता है। और इनका जो है, अगर मैं केचुए की ये बात करूं, अर्थवॉर्म की बात करूं, तो इनका जो हीमोग्लोबिन है, है ना, वो डिसॉल्व होता है प्लाज्मा में। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात मैंने आप लोगों को बताई थी। उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था आर्थ्रोपोडा पढ़ा था, और हमने ये जाना कि इसमें जॉइंट्स लेग्स होते हैं और ये सबसे बड़ा जो है फाइलम है। ये सारी बातें हमने देखी। ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, है ना, इसके एग्जाम्पल्स हमने देखे। फिर हम लोगों ने मोलास्क फाइलम पढ़ा।
है ना। मोलास्का फाइनल पढ़ा जिसमें हमने देखा कि ये बायलेटरल होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, ये सारी बातें हमने पढ़ी हैं, है ना। और इनका जो कलर होता है ब्लड का वो ब्लू होता है हीमोसाइनिन की वजह से। और हमने देखा कि ये माउथ जो है जिससे ये फीडिंग करते हैं उसको रेडुला बोला जाता है। ऑक्टोपस, स्नेल इनके कॉमन एग्जाम्पल्स हैं। और आज की क्लास का हमने आठवां और लास्ट फाइलम यहाँ पर हम लोगों ने पढ़ा है, इकाइनोडर्मेटा। बस यहाँ पर क्या चेंज था कि यहाँ पर जो सिमेट्री थी वो रेडियल थी, ट्रिप्लोब्लास्ट थी, है ना। ये सब चीज़ें हमने यहाँ पर देखी हैं। और इनका जो होता है एंडोस्केलेटन होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है जो इनको सुरक्षा प्रदान करता है, ठीक है। तो ये सारी बातें हमने पढ़ी थी। थोड़ा सा तेज मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अब जो है आठ बजे से रोहित ठाकुर सर आपकी क्लास लेंगे, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा तेज आपको समरी बता दी थी। तो अब आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोगों को देना है। किसमें? इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में, लाइव कमेंट में नहीं, जो वीडियो जब खत्म हो जाएगी, फिनिश हो जाएगी, तो उसके कमेंट बॉक्स में देखिएगा, मैं आपके आंसर को लाइक करूंगा। तो आज की क्लास को हम यहीं पर फिनिश करते हैं। कल मिलते हैं, बचे हुए फाइलम और बची हुई क्लासेस को हम यहाँ पर कवर करेंगे। गुड नाइट एवरीवन, जय हिंद।
Keep imbibing. We believe in you.